आज हम बनाएंगे भरवा बैंगन और वो भी आलू के साथ में एक नए तरीके के साथ, जिनको बनाना बहुत बहुत ज़्यादा आसान है। और ये भरवा बैंगन की रेसिपी आज हम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना के रेडी करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है Village Cooking. यहाँ पे देख लीजिए मैंने लिए हैं जो छोटे वाले बैंगन आते हैं, तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम बैंगन लिए हैं। बैंगन को मैंने धो के अच्छे से सुखा लिया है। और साथ में यहाँ पे ले रही हूँ मैं ताज़ा फ्रेश हरा धनिया, चार से पाँच हरी मिर्च ले रही हूँ, दो टमाटर लिए हैं मैंने यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने दो लिए हैं मीडियम साइज़ की प्याज, और चार से पाँच लिए हैं मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियाँ, और यहाँ पे साथ में मैंने तीन आलू लिए हैं, तो आलू को मैंने पहले से ही उबाल लिया है। सबसे पहले हमें ऐसे बैंगन को ले लेना है और उसमें हमें साइड से ऐसे बीच से कट लगा देना है, मतलब दोनों साइड से हमें ऐसे कट लगाने हैं। और सभी बैंगन में मैं इसी तरीके से कट लगा लूँगी, देख लीजिए आप लोग जैसे मैंने इसमें लगाया है। और यहाँ पे स्टफिंग के लिए मैंने ली है आधी चम्मच हल्दी, और यहाँ पे मैं नमक ले रही हूँ स्वाद अनुसार। एक चम्मच ले रही हूँ मैं यहाँ पे धनिया पाउडर, इनको अच्छे से मिक्स करके तो अभी हम बैंगन में स्टफिंग कर देंगे। यहाँ पे देख लीजिए मैंने छोटी चम्मच ली है, तो चम्मच की सहायता से मैं ऐसे अंदर तक की मसाले को इसको भर दूंगी अच्छे से। और बाकी के बचे हुए बैंगन में भी हमें इसी तरीके से मसाले को अंदर तक की भर देना है। अभी देख लीजिए आप लोग अंदर तक मसाले को मैंने ऐसे चम्मच से भर दिया है, और जो बाहर से साइड का हिस्सा रह गया था उसको मैंने चाकू की मदद से बाहर की तरफ को भी ऐसे लगा दिया है। बाकी के बचे हुए बैंगन को भी हम इसी तरीके से भर लेंगे। यहाँ पे देख लीजिए मैंने सभी बैंगन के अंदर मसाला अच्छे से भर दिया है। और साथ में जो हमने आलू उबाल के रखे हुए थे उनको भी मैंने ऐसे बड़े-बड़े पीसेस में काटा है। प्याज और लहसुन को भी मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है, और साथ में मैंने टमाटर, हरी मिर्च और हरे धनिए को भी साथ में एक साथ में ग्राइंड कर लिया है। कढ़ाई रख दी है मैंने गैस के ऊपर और डाला है उसमें एक चमचा सरसों का तेल। तो अभी तेल हमारा अच्छे से हो गया है गर्म। आज हम भरवा बैंगन की सब्जी फ्राई करके बनाएंगे। तो अभी मैं यहाँ पे सारे अपने बैंगन को डाल दूंगी और सारे बैंगन डालने के बाद इनको हल्का सा मैं फ्राई कर लूँगी। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है हमें, सिर्फ हमें इनका हल्का सा कलर चेंज करना है। तो कलर चेंज होने तक कि हम ऐसे ही चमचे को थोड़ा ऐसे चलाते रहेंगे। और इस तरीके से अगर हम फ्राई करके भरवा बैंगन बनाते हैं तो सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप चाहे सिंपल तरीके से भी बना सकते हैं, पर अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो अभी देखिए सभी मैंने बैंगन को फ्राई कर लिया है हल्का सा, तो अभी तेल से बाहर निकाल दूंगी। और उसी बचे हुए तेल में मैंने सरसों का तेल थोड़ा सा और डाल दिया है। और तेल गर्म होने के बाद में डाल ली हूँ मैं यहाँ पे जीरा। अभी जीरे को हम थोड़ा चटकने देंगे। जीरा चटकने के बाद में हम डाल देंगे इसमें प्याज लहसुन का पेस्ट।
प्याज को भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक की इसी तरीके से भून लेना है। और यहाँ पे गैस की फ्लेम मैंने बिल्कुल लो मीडियम पे रखी है। यहाँ पे देख लीजिए प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है और जब प्याज का हल्का सा ही कलर चेंज हो जाए तो तब यहाँ पे हमें डाल देना है एक चम्मच बेसन। बेसन डालने के बाद में भी हमें प्याज को थोड़ा और भून लेना है। उसके बाद में मैं थोड़ी सी यहाँ पे कस्तूरी मेथी डालूंगी। यहाँ पे देख लीजिए मैंने एक चम्मच कस्तूरी मेथी ली है, तो थोड़ा हाथों से इसको ऐसे क्रश करके डाल देंगे। कस्तूरी मेथी डालने से एक अलग ही फ्लेवर आएगा भरवा बैंगन की सब्जी में। तो अभी हमें थोड़ा सा प्याज को और भून लेना है। उसके बाद में हम यहाँ पे डाल देंगे अपनी टमाटर की प्यूरी। प्याज हमारी बहुत ही अच्छे से भुन गई है, तो यहाँ पे साथ में टमाटर की प्यूरी भी हमने डाल दी है। अभी हम डालेंगे इसमें सूखे मसाले। तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच लिए मैंने मिर्च पाउडर और आधी चम्मच ले रही हूँ मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर और एक चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर और नमक आप अपने स्वाद अनुसार इसमें डाल लीजिए। सभी सूखे मसाले डालने के बाद मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी और हमें ये मसाले को पका लेना है दो से तीन मिनट के लिए लो मीडियम पे। दो से तीन मिनट के लिए हमने मसाले को अच्छे से पका लिया है और अभी हम इसमें डाल देंगे अपने बैंगन और साथ में ही मैं आलू डाल दूंगी। दोनों चीज़ें डालने के बाद में मसाले के साथ अच्छे से इनको ऐसे मिक्स कर देंगे। यहाँ पे ले रही हूँ मैं आधी कटोरी पानी की, तो यहाँ पे अभी मैं आधी कटोरी पानी डालूंगी। आप चाहे इसमें पानी घटाया बढ़ा भी सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्जी रखनी है तो आप इसमें एक कटोरी पानी डाल लीजिए। तो मुझे यहाँ पे ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं रखनी है ये सब्जी, इसलिए मैंने आधी कटोरी पानी डाला है। अभी हम इसको दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे और गैस की फ्लेम हमें बिल्कुल लो मीडियम रखनी है। अभी पाँच मिनट हो गए हैं पूरे बैंगन की सब्जी को पकते हुए। तो यहाँ पे देख लीजिए अभी कुछ हमारी सब्जी ऐसी दिख रही है। और इस तरीके से अगर हम भरवा बैंगन बनाते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। वैसे तो भरवा बैंगन बिना आलू के भी बनते हैं, लेकिन अगर हम एक या दो आलू डाल के ऐसे बनाते हैं इस तरीके से तो स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है भरवा बैंगन की सब्जी का। यहाँ पे पूरी दस मिनट हो गई है सब्जी को पकते हुए और गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से हमारे बैंगन गले हैं और साथ में देख लीजिए आलू भी हमारे बहुत ही अच्छे से गल गए हैं। तो फाइनली हमारी भरवा बैंगन की सब्जी बनके हो गई है रेडी। ऊपर से हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और इस सब्जी को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस भरवा बैंगन की सब्जी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे तरीके से। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगली रेसिपी के साथ। अगर आपको आज की हमारी रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट रेसिपी के साथ में। जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।